ABPS NEWS.
नमस्कार, मैं शिल्पी त्रिपाठी एबीपीएस के खास कार्यक्रम विधायक जी चले गांव की ओर में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे गांव के विकास और पंचायत को लेकर। हमारे साथ मौजूद हैं एटा से भाजपा विधायक विपिन कुमार वर्मा जी। विधायक जी, आपको बहुत बहुत स्वागत है हमारे कार्यक्रम में।
धन्यवाद एबीएस के आप लोगों और दर्शकों को भी।
विधायक जी, ये बताइए कि आज हमारे देश को आज़ादी सत्तर साल से ज़्यादा हो चुके हैं, फिर भी गांव वर्तमान समय में गांव की स्थिति वही है जो पहले हुआ करती थी। इसके बारे में आपका क्या कहना है?
ये एक कटु सत्य है, देश की आज़ादी के बाद से जो ग्रामीण जीवन में उनके जीवन के अंदर परिवर्तन आना चाहिए था, उसमें भी कमियां हैं, लेकिन उसके लिए निरंतर प्रयास हो रहे हैं। हमारी खास तौर से सरकार सबका साथ सबका विकास और अंत्योदय अंतिम पायदान पर खड़े व्यक्ति के निगाह में रखते हुए विकास को कार्य में ला रही है। और आप देख रहे हैं कि चाहे हमारी कोई भी प्रायोरिटी रही हो, यदि हम आवास देने की है तो हर गरीब आदमी को आवास देने की चिंता कर रहे हैं। इसके अलावा आपने देखा होगा अभी हमने हर घर तक बिजली पहुंचाना, और यदि वो बिजली का कनेक्शन लेने में सक्षम नहीं है तो उसको फ्री कनेक्शन देना। इसके अलावा हम लोग उस व्यक्ति तक रोड पहुंचाना, राशन से संबंधित जो भ्रष्टाचार है उसको भी मिटाना और उसको पूरा राशन मिले, इसके लिए प्रयासरत हैं। उसके रूप में पायलट प्रोजेक्ट भी शुरू हुए हैं, जिससे कि उसकी सब्सिडी डायरेक्ट उसके खातों में पहुंचे, इसके लिए भी हम लोगों के कार्य शुरू हो चुके हैं।
विधायक जी, आपने जो ये बताया कि कनेक्शन जो है, बिजली का जो कनेक्शन है वो फ्री दिया जा रहा है, लेकिन कई प्रदेशों में ऐसा कि किसानों को जो बिजली है वो बिजली फ्री में दी जा रही है, लेकिन उत्तर प्रदेश में ऐसा नहीं है, ऐसा क्यों?
देखिए, आप एक अनुभव करिएगा, किसानों को पूर्व में ट्यूबवेल के नाम ट्यूबवेल कनेक्शन दिए जाते थे और बहुत कम दर पर उनको ट्यूबवेल के लाइट दी जाती थी, लेकिन आप उसको वास्तविक रूप में देखिए, ग्रामीण क्षेत्रों में जाके देखिएगा, उनको लाइट के नाम पर मजाक होता था। उनको ज़रूरत है बिजली की दिन में, तो उनको रात में मिल रही है दो से तीन, नाम मात्र बिजली मिलती थी, खेत सूख जाते थे, उन्हें डीजल के द्वारा अपने इंजनों के द्वारा भराई करनी पड़ती थी, पानी की सिंचाई करनी पड़ती थी। हम लोगों ने व्यवस्था की है बिजली के घंटों को बढ़ाने के लिए। हम ग्रामीण क्षेत्र में अठारह घंटे बिजली देना चाहते हैं, उनके घर पर भी बिजली देना चाहते हैं। बिजली को सिर्फ दिखावे का रूप नहीं है, फ्री में दिखा दिया कि फ्री दे रहे हैं और कितनी दे रहे हैं ये नहीं बता रहे। हम लोग बिजली को अठारह घंटे ग्रामीण स्तर, बीस घंटे ग्रामीण स्तर पर देना चाहते हैं, जिससे जब वो किसान जब चाहे तब सिंचाई कर सके, अपने घर पर जब चाहे उसका उपयोग करके उसका उपयोग पूरा बिजली का ले सके।
विधायक जी, ये बताइए कि कई बहुत मतलब गांव में जो ग्राम पंचायत है उसमें सड़क और खड़ंजे का जो निर्माण है उसके लिए रेत और मिट्टी की ज़रूरत होती है। उसके लिए जब जब वो सामान उसके निर्माण के लिए जब सामान जा रहा होता है तो उसको पुलिस रोक लेती है। इस इस पर आपकी सरकार क्या कार्रवाई कर रही है?
देखिए, आपको पता होना चाहिए कि यदि कोई भी किसान अपनी भूमि के लिए कार्य कर रहा है, अपने कार्य के लिए ले रहा है, तो अपने खेत से अपने कार्य के लिए दस ट्रॉली मिट्टी बिना किसी परमिशन के, बिना किसी रोक टोक के कर सकता है। पूर्व में कुछ भ्रांति थी और कुछ भ्रांति फैला दी गई थी, वो इस समय बिल्कुल बंद है और उसको पूरी आज़ादी है। अब चूंकि खनन माफिया, आप जानते हैं कि खनन माफिया अन्य तरीके के माफिया लोगों में से एक थे, तो उस पर रोक लगाने के लिए प्रयास शुरू हुआ है, लेकिन किसी भी स्तर पर किसान को परेशानी ना हो इसकी चिंता हम सब लोग कर रहे हैं।
विधायक जी, केंद्र की सरकार बनने के बाद सांसदों ने एक एक गांव को गोद लिया था गांव के विकास के लिए, लेकिन इसका इसका जो जिम्मेदार है उसको ग्राम प्रधान को ठहराया जा रहा है, ऐसा क्यों है?
देखिए, ऐसा है, ग्रामीण विकास में जब भी कोई गांव का विकास होगा तो उसकी महत्वपूर्ण कड़ी ग्राम प्रधान होता है, लेकिन जिम्मेदार ठहरा रहा है ऐसा तो कहीं मैंने नहीं सुना है। हम लोगों को गोद लेने की परंपरा जो सांसदों को शुरू की गई थी वो इसलिए थी कि हम लोग उसमें, हम लोग एक तो बहुत गलत रूप में ले लेते हैं कि हम सिर्फ उसके आर्थिक विकास की चिंता करने लगते हैं। आर्थिक विकास तो हर सरकार का दायित्व है, वो हर गांव का होगा, चाहे वो सांसद गोद लें या कोई भी ले, और जो गांव और भी हैं उसमें भी होगा विकास। लेकिन हम सबसे बड़ी चिंता यह है ग्रामीण जीवन में बदलाव, उस बदलाव, उनकी सोच में परिवर्तन, उसके लिए गोद लिए गए थे कि उस गांव के अंदर एक भी बच्चा शिक्षा से वंचित ना रह जाए, स्कूल तक पहुंचे, बच्चे स्कूल तक पहुंचे ही नहीं, पढ़े भी, उसकी चिंता करना, और यदि वहाँ काम हो रहा है तो वो गुणवत्तापूर्वक हो, इसकी चिंता, स्वच्छता अभियान के तहत लोग स्वच्छता के महत्व को समझें, उसकी चिंता, लोगों में जागरूकता हो, उसकी चिंता, भ्रष्टाचार से जागरूकता बढ़े उनकी, उसकी चिंता। तो ये सब समस्त चीज़ों को गोद लेने का मतलब ये था कि ग्रामीण जीवन में परिवर्तन कैसे आए, उनके अंदर कुछ, उस गांव के अंदर कुछ जागरूकता की कमी है वो पूरी हो, हमारी जितनी भी नीतियां हैं केंद्र सरकार चाहे प्रदेश सरकार की, वो वहां तक पहुंचे, इसलिए गोद लिया जा रहा है। बाकी विकास तो आप ये मानिएगा कि कोई भी गांव विकास से अछूता नहीं रहेगा।
विधायक जी, जैसे आपने कहा कि बच्चे स्कूल जाएं, तो गांव में बहुत सारे स्कूल तो हैं लेकिन उसमें साफ सफाई नहीं है, अध्यापक नहीं है, इसका क्या कारण है?
ये आपकी बात सच थी। आप अब देखेंगे जब अपने हमारी सरकार बनी उससे पूर्व एक करोड़ तिरपन लाख बच्चे करीब स्कूल जाते थे प्राइमरी में। वर्तमान में आप ताज्जुब करेंगे, जैसे हमारी सरकार बनी उसके बाद जो सेशन आया उसमें एक करोड़ करीब पचपन लाख से ज़्यादा बच्चे उसी समय गए। और जो हम लोगों ने अभी प्रयास किया है उसका रूप में आपने देखा शिक्षा के स्तर को सुधारने के लिए हमने प्रयास किया है, स्कूलों में अटेंडेंस रहे उसके लिए हम लोगों ने प्रयास किया है, बच्चों के अंदर स्वाभिमान के साथ पढ़ने की इच्छा, उनके अंदर एक स्वाभिमान जागृत हो उसके प्रति, उसकी वजह से उनकी ड्रेस में जो परिवर्तन किया है। और अब तो आप देखिए पाठ्यक्रम हम लोग चेंज कर रहे हैं। एनसीईआरटी जो कभी पब्लिक स्कूलों की धरोहर मानी जाती थी, आज हम उसको आम पब्लिक के लिए ला रहे हैं, सरकारी स्कूलों में ला रहे हैं। और बाकायदा हम टाइम से सेशन शुरू करना, बच्चों की पढ़ाई लिखाई पर देना। इसके अलावा आपको शायद पता होगा अभी समस्त विद्यालयों में टाइल लगे, उनकी बाउंड्री हो, उनमें स्वच्छता के। और मैं कई स्कूलों में देखा है कि अभी मैं खुद इतना बड़ा खुशी हुई कि जो अध्यापक लोग हैं वो अपनी तनख्वाह से और अपने अन्य प्रयासों से अपने विद्यालय को रंगाई पुताई, उनमें स्लोगन लिखना, उनमें बड़ी स्वच्छता कराना, बच्चों में जागरूकता लाना, बहुत अच्छा प्रयास शुरू हुआ है। परिवर्तन आ रहा है और परिवर्तन आने में थोड़ा समय लगता है, लेकिन ये सच मानिएगा भारतीय जनता पार्टी हमारी जो सरकार है वो शिक्षा पर बहुत ध्यान देती है। वो चाहे प्राइमरी हो, नकलविहीन परीक्षाएं आप देखिए, लोगों को चिंता इस बात की तो होगी दस लाख रुपए, दस लाख बच्चे हमारे इस समय परीक्षा से वंचित हुए हैं, लेकिन इस बात की चिंता आप करिए कि ये दस लाख बच्चे पढ़ना सीखेंगे तो वो जीवन में कुछ पर, कर पाएंगे। मैं यहाँ बैठा हूँ आपके बीच में, आपके साक्षात्कार दे रहा हूँ, मैं शिक्षित हूँ इसलिए दे रहा हूँ। ग्रामीण जीवन में शिक्षा का जो प्रयास हुआ था पूर्व हमारी सरकार नहीं, माननीय कल्याण सिंह जी के समय में, माननीय राजनाथ सिंह जी के समय में, उसको लोगों ने विधिवत तरीके से ध्वस्त कर दिया। और जिस समाज की शिक्षा को खत्म कर दिया जाता है वो समाज ध्वस्त हो जाता है। हमारा प्रयास है कि हमारे ग्रामीण क्षेत्र की शिक्षा वापस लौटे। ग्रामीण जीवन में परिवर्तन लाना तो सिर्फ शिक्षा के लिए ही एक हथियार है, क्योंकि आज मान लीजिए खेती, एक उदाहरण दे रहा हूँ, एक गांव के अंदर एक अच्छा परिवार है, पचास बीघा खेती है, उसके दो बच्चे हो गए पच्चीस पच्चीस, फिर दो बच्चे हो गए, उनके दो दो बच्चे हो गए, जमीन कम हो रही है, खर्चे बढ़ रहे हैं, उनके जीवन में कैसे प्रयास आएगा? उसके लिए हमने उस शिक्षा का ही प्रयास से कुछ हो सकता है। एक शिक्षा के माध्यम से एक गांव के अंदर एक लेखपाल बनता है तो उसका स्तर आप देखिए अंतर आ जाता है, वो शहर में रहना सीख जाता है, उस परिवार में अंतर आता है। और एक किसान किसनहीं करता रह जाता है, वो जीवन में जो आपने कहा सत्तर साल में परिवर्तन नहीं आया, उसके पीछे यही कारण है। तो मैं आपको विश्वास दिला दूं, हमारा ग्रामीण जीवन में जिस दिन शिक्षा का स्तर उठ जाएगा, हमारे ग्रामीण क्षेत्र के बच्चे क्योंकि बहुत मेहनती होते हैं और बहुत उनमें तमन्ना होती है, उनके अंदर एक ज्वाला होती है, कुछ करने की तमन्ना होती है, उसका उदाहरण देख लीजिए आप। ग्रामीण जब पृष्ठभूमि से निकले हुए लोग, चाहे नरेंद्र मोदी जी हो चाहे योगी जी हो, गरीब परिवारों से हैं, कहाँ पहुंचे? तो ये शिक्षा की देन थी, उनके अंदर ललक थी। तो हमारी प्रयास है कि आज शिक्षित हमारा जब ग्रामीण क्षेत्र हो जाएगा तो हमें प्रयास करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, स्वयं अपने हक के लिए लड़ लेगा और शिक्षा से अपने जीवन में परिवर्तन ला लेगा। और वही जो सत्तर साल में जो परिवर्तन की बात कर रहे हैं वो शिक्षा से परिवर्तन आएगा। इसलिए हमारी सरकार प्राइमरी हो चाहे नकलविहीन ऊपर परीक्षा हो, हमारा निरंतर प्रयास है, उसमें हम कामयाबी की तरफ जा रहे हैं।
विधायक जी, ये बताइए कि आपके हिसाब से गांव में क्या-क्या चीज़ें होनी चाहिए जिससे कि आम ग्रामीण के जो लोग हैं, गांव के जो लोग हैं, वो खुशहाल जिंदगी जी सकें और, और अपने परिवार को भी खुश रख सकें।
देखिए, जीवन जीने को सबको हक है। शहर के लोगों को जो सुविधाएं मिले वो ग्रामीण जीवन को मिलनी चाहिए, ये हमारा प्रयास है। इसी प्रयास में हम लोगों ने हर गांव, अभी आपने देखा होगा कि कोई भी गांव किसी भी कच्ची सड़क से ना रहे, हर गांव पक्की सड़क से रहे, ये प्रयास। हर गांव में पेयजल व्यवस्था समुचित हो, स्वच्छ पानी उनको पीने को मिले, वो हमारा प्रयास। अभी हमको जो शिक्षा का प्रयास है वो ग्रामीण जीवन में ही प्रयास है। इसके अलावा कच्ची झोपड़ी ना रहे, हर घर को पक्का मकान मिले, ये हमारा प्रयास। हर घर में शौचालय हो, ये हमारा प्रयास। इसके अलावा हर घर तक खंभा पहुंचे बिजली का, उसमें लाइट पहुंचे, और वो भी लाइट केवल दिखाने के लिए नहीं पहुंचा, अठारह घंटे बीस घंटे लाइट पहुंचे, ये हमारा प्रयास। खेती में अच्छी खेती हो, उन्नत खेती हो, ये हमारा प्रयास। जैविक खेती की जागरूकता उसमें आए, वो हमारा प्रयास। हर खेत को पानी मिले, ये हमारा प्रयास। ये आप देखिए प्रयास हैं और ये ग्रामीण जीवन के बदलाव के लिए प्रयास हैं। और हमारी तो इच्छा ये है कि ग्रामीण जीवन, अभी आप देखिए मोदी जी, हमारे योगी जी का बयान आपने देखा होगा कि जो खेतिहार मजदूर है उसकी आमदनी बढ़ाने के लिए उनको दो पशु, गाय, दो गाय, भैंस, उनको देने का शुरू हम लोग कर रहे हैं। छोटी डेयरियां हम लोग ला रहे हैं जिससे उनकी आमदनी दूनी बढ़े। तो हम लोग जीवन, ग्रामीण जीवन में सबसे ज़्यादा ही प्रयास कर रहे हैं, क्योंकि ग्रामीण जीवन में हमने सब सुविधाएं दे दी तो उनका पलायन शहर की तरफ रुकेगा, और जितना पलायन शहर की तरफ रुकेगा तो बहुत बड़ी समस्याओं का समाधान इसमें होगा। ग्रामीण जीवन अपना बढ़िया जीवन वहाँ जिएगा, स्वच्छ वातावरण में जिएगा, शहर के लोग अपना जीवन जिएंगे। समस्त सुविधाओं से शहर का जीवन है तो समस्त सुविधाओं से भरपूर हमारा ग्रामीण जीवन है, ये हमारा प्रयास।
विधायक जी, जैसे आपने कहा कि गांव के लोगों को आपने ये पशु दान में दिए, ये किया, लेकिन गांव में तो पशु चिकित्सालय बिल्कुल नहीं है, ऐसे जो पशुओं की सुरक्षा है वो कैसे होगी?
देखिए, आपको बता दूं कि हम लोगों की चीज़, हम लोग अभी आए हैं केंद्र में भी हमारी सरकार कुछ सालों पूर्व आई है। आप ताज्जुब करेंगे इतने बड़े देश के अंदर कितने एमबीबीएस डॉक्टर्स हैं, कितने बीएएमएस डॉक्टर्स हैं, आप संख्या गिनेंगे तो आप दंग रह जाएंगे। इनकी पूरी संख्या शायद सत्रह अठारह लाख बैठ रही है टोटल मिला के। आठ नौ लाख को केवल इसमें एमबीबीएस ही डॉक्टर्स हैं। तो डॉक्टर्स की जो कमी है वो दिन एक दिन में पूरी नहीं होती है। उसके लिए हम लोग medical colleges, veterinary colleges, Ayurvedic colleges, इनको भी बढ़ावा दे रहे हैं। उनकी नीतियों में भी परिवर्तन ला रहे हैं, जिससे कि हमारे यहाँ पढ़ने वाले बच्चों को एमबीबीएस में, बीएएमएस में, वेटरनरी डॉक्टर्स बनने में सुविधाजनक मिले। तो वो उसका कुछ सालों में उसके परिणाम आपको दिखाई देंगे। जब डॉक्टर्स होंगे तो हॉस्पिटल्स भी बढ़ते जाएंगे।
विधायक जी, मैं हॉस्पिटल्स और डॉक्टर्स की बात नहीं, मैं पशु चिकित्सालय जिसमें जो पशुओं के जो डॉक्टर होते हैं मैं उनकी बात कर रही हूँ। विधायक जी,
मैं उसी, क्योंकि पशु पशु हॉस्पिटल भी वो डॉक्टर्स के द्वारा ही चलेंगे, वेटरनरी डॉक्टर्स के द्वारा चलेंगे, तो उनकी भी संख्या सीमित है हम लोगों के पास। केवल बिल्डिंग बनाने से तो पशु चिकित्सालय नहीं चलेंगे, लेकिन हम जितने हमारे पास साधन हैं उनसे हमारी कोशिश है कि हमारा समस्त कार्य, चाहे वो टीकाकरण, पशुओं के टीकाकरण शुरू किए गए हैं और बहुत बृहद स्तर पर किए गए हैं, जिससे उनमें बीमारी ना हो, जागरूकता अभियान चलाए हैं। और अभी आपको बता दूं, बड़ा खुशी की बात है कि पूर्व में आज तक कभी भी इस तरीके के मेले नहीं लगे। मेरे यहाँ स्वयं पशु चिकित्सा मेला लगा, उसमें समस्त डॉक्टर्स वहाँ मेले में थे, पूरे क्षेत्र के किसान अपने अपने जानवर पशुओं को लेके आए, उनमें जो भी बीमारियां थी उनका वहीं के वहीं इलाज हुआ, उनको जागरूकता दी गई, उनको कौन कौन सी दवाइयाँ देनी है वो पहले से बताई गई, किस तरीके से, यहाँ तक बताया गया, आप ताज्जुब करेंगे कि पशु को सही तरीके से हम रखेंगे तो उसका दूध उसका दूध भी बढ़ेगा, उसमें बीमारी भी कम रहेगी। वो भी हम लोगों ने शिक्षित करने का प्रयास उसमें कहा, मैं स्वयं भी उसमें रहा और ये हर विधानसभा में हुआ है। तो ये एक तरह से जागरूकता और उनको निरोगी पशु रहे, ये हम लोगों का प्रयास हुआ है। शुरू।
विधायक जी, हमारे ग्रामीण जनता के लिए आप हमारे चैनल के माध्यम से कोई संदेश देना चाहेंगे?
बस इस उम्मीद के साथ कि ये देश आपका है और आपने जो विश्वास हमारी सरकार पर जता जताया है, इस विश्वास के साथ कि आपके जीवन में परिवर्तन आए, केवल बातों में नहीं, आपके जीवन में वास्तविक परिवर्तन दिखे, इसलिए हम लोग निरंतर आपके साथ लगे हुए हैं, आपके लिए लगे हुए हैं, आपके द्वारा लगे हुए हैं और हमें उम्मीद है कि जीवन में परिवर्तन ला के रहेंगे। जय हिंद, जय भारत। धन्यवाद।
विधायक जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो ये थे हमारे एटा से भाजपा विधायक विपिन कुमार वर्मा जी, जिन्होंने हमारे प्रश्नों के जवाब बड़ी सूझबूझ के साथ दिए हैं। आगे भी हम अन्य जन प्रतिनिधियों से आपको मिलवाते रहेंगे। तब तक शिल्पी को दीजिए इजाजत। नमस्कार।